नवश्कार मैं हूँ सूकरती रोय चैटर जी और बोल्स काई में आप सभी का स्वागत है आलू में आईरन, पोटेशियम, फाइबर, कैल्शियम, फॉसफोरस, प्रोटीन, विटामिने, बी और सी होते हैं जो चहरे के लिए काफी फाइदे मंद हैं अगर आपके चहरे पर भी दाग, धब्बे और डाक सर्कल्स हैं तो आज से ही आप आलू का इस्तमाल करना शुरू कर दें आलू का इस्तमाल करने के लिए आपको आलू के छिल्के को पीछना है और फिर इसे चहरे पर लगाकर हलकी हलकी मसाज करना है इसे कुछ वक्त रहने दे और इसके बाद पानी से चहरे को धोले इससे आपके चहरे के काले दाग धबे साफ होते नजर आएंगे आलू के रस का इस्तमाल करने से आपकी तवचा जवान नजर आएगी इसके लिए आप आलू के रस में करीब दो चमच दूद मिलाएं और इसे घोल ले फिर इसे रूई या कपड़े के साहता से अपने चहरे से लेकर गर्दन तक लगाएं करीब आदे घंटे तक इसे रहने आप चहरे पर आलू का रस लगाएं और करीब 20 मिनट तक रहने दें फिर इसे पानी से धोले आपके चहरे पर होने वाली जुरियां जटपट खत्म हो जाएंगी वही आलू के रस में ऐसे तत्व भी होते हैं जो आपके चहरे से टैनिंग को हटा कर तवचा को निखारते हैं इसके लिए आप आलू के रस में नीमू का रस मिलाएं और इसे चहरे पर लगाएं इससे आपकी तवचा दमकती हुई नजर आएगी वही अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आलू का रस लगाना आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा इससे चहरे में निखार आएगा और आपकी तवचा दमकती नजर आएगी इसके लिए आलू के रस में एक चमच दही मिलाएं और इसे पेस्ट की तरह चहरे से गरदन तक लगाएं करीब 20 मिनट तक इसको रहने दे और फिर पानी से धूलें उमीद करती हूँ कि आपको ये विडियो पसंद आया होगा विडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें